हेलो दोस्तों, मैं आपके साथ में मनीषा झा लेकर आई हूं आपके लिए एंटरटेनमेंट का डबल डोज। मिस यूनिवर्स 2021 का खिताब जीतकर चंडीगढ़ की हरनाज कौर संधू ने ब्यूटी पेजेंट की रेस में भारत की शान बढ़ाई है। दरअसल 21 साल के लंबे एक समय के बाद भारत को ये खिताब मिला है। ऐसे में हरनाज की जीत से पूरे देश में खुशी की लहर दौड़ पड़ी है। साथ ही हरनाज की इस बड़ी उपलब्धि पर देश विदेश से उन्हें खूब बधाइयां भी मिल रही है। अंतर्राष्ट्रीय मंच पर खूबसूरती की दौड़ में भारत का नाम ऊंचा करने वाली हरनाज ब्यूटी विद ब्रेन का बड़ा उदाहरण बन चुकी हैं। हरनाज का स्टाइल, फैशन सेंस, इंटेलिजेंस हर चीज ऑन पॉइंट है। लेकिन क्या आप जानते हैं कि आज से करीब चार साल पहले हरनाज कौर कैसी दिखती थी? अगर नहीं तो आइए हम आपको मिस यूनिवर्स 2021 हरनाज कौर संधू की देन एंड नाउ लुक दिखाते हैं। मिस यूनिवर्स 2021 हरनाज का यह फोटो 3 मार्च 2017 का है। आज अंतर्राष्ट्रीय मंच पर भारत की शान बढ़ाने वाली हरनाज कुछ साल पहले बिल्कुल ऐसी दिखती थी। हरनाज की ये फोटो भी साल 2017 की है। उस समय हरनाज सिंपल सादे लुक में रहती थी। तब किसी ने ये नहीं सोचा था कि एक दिन चंडीगढ़ की ये लड़की खूबसूरती के मामले में दुनिया भर में अपना सिक्का बुलंद करेगी और देश का नाम रोशन करेगी। हरनाज के पुराने फोटोज को अगर आप देखेंगे तो अब उनका लुक पूरी तरह से बदल चुका है। हरनाज एक सिंपल लड़की से एक फैशन डीवा और स्टाइल आइकन बन चुकी है। हरनाज का सोशल मीडिया अकाउंट उनकी सारी नई ग्लैमरस तस्वीरों से भरा हुआ है। हरनाज का सोशल मीडिया अकाउंट देखकर ही यह साफ जाहिर है कि उन्होंने ब्यूटी पेजेंट के मंच पर अपनी खूबसूरती का सिक्का जमाने के लिए काफी टाइम पहले ही तैयारी शुरू कर दी थी और कड़ी मेहनत करके अपने लुक में बड़ा ट्रांसफॉर्मेशन किया। हरनाज जब एक टीनेजर थी तभी से उन्होंने ब्यूटी पेजेंट में हिस्सा लेना शुरू कर दिया था और आज अपनी कड़ी मेहनत के दम पर उन्होंने एक बड़ा मुकाम हासिल किया है। हरनाज मिस यूनिवर्स बनने से पहले कई ब्यूटी पेजेंट के खिताब अपने नाम कर चुकी हैं। हरनाज ने साल 2017 में मिस चंडीगढ़ का खिताब जीता था। इसके एक साल बाद साल 2018 में हरनाज को Miss Max emerging star India 2018 के टाइटल से नवाजा गया था। लेकिन हरनाज यही नहीं रुकी, उन्हें और भी कई ऊंचाइयां छूनी थी। दो प्रतिष्ठित खिताब जीतने के बाद हरनाज ने मिस इंडिया 2019 में हिस्सा लिया, जहां वे टॉप 12 तक जगह बनाने में कामयाब हुई। मिस इंडिया के टाइटल के करीब पहुंचकर जीत हासिल न कर पाने पर भी हरनाज ने हार नहीं मानी। वो कड़ी मेहनत करती रही और साल 2021 में जब उन्होंने मिस यूनिवर्स 2021 प्रतियोगिता में हिस्सा लिया तो सभी की निगाहें उन्हीं पर टिकी थी और आखिरकार हरनाज ने कर दिखाया। उन्होंने सबको पीछे छोड़ते हुए मिस यूनिवर्स 2021 का खिताब अपने नाम करके देश का नाम रोशन किया है। बता दें कि हरनाज से पहले साल उन्नीस सौ चौरानवे में सुष्मिता सेन और 2000 में ये टाइटल लारा दत्ता ने जीता था। ऐसे में भारत ने अब तीसरी बार ये टाइटल अपने नाम किया है, जिसका ताज हरनाज कौर संधू के सिर जा सजा है। तो फिलहाल के लिए इतना ही। एंटरटेनमेंट से जुड़ी और भी चटपटी खबरों के लिए बने रहिए ABNN NEWS के साथ।